सो नमस्कार दोस्तों, आप सभी का स्वागत है हमारे RG support boy YouTube channel में। सो फ्रेंड्स, आज के इस video में आप लोगों को बताने वाला हूं कि अगर आप स्टेट बैंक ऑफ इंडिया में अपना अकाउंट ओपन करवा रखे हो और अभी आप अपने अकाउंट में जो कि मोबाइल नंबर रजिस्टर्ड करवाना चाहते हो तो आपको ये जो फॉर्म दिया गया इस फॉर्म को आपको कैसे भरना है वो आज के इस video में बताने वाला हूँ। तो सबसे पहले आप जैसे ये फॉर्म लेके आते हो तो उसके बाद यहाँ पर आप देखोगे लिखा हुआ है स्टेट बैंक ऑफ इंडिया, तो यहाँ पर आपको ब्रांच का नाम लिखना है, ठीक है। जिस भी ब्रांच में आपका अकाउंट है उसका आप यहाँ पे नाम लिख दो। नाम लिखने के बाद यहाँ पर आप देखोगे लिखा हुआ है CIF number, तो यहाँ पर आपको अपना CIF number लिखना है और यहाँ पर आपको अपना अकाउंट नंबर लिख देना है। ये दोनों चीज़ आपके पासबुक पे देखने के लिए मिल जाएगी, तो वहाँ से आप देख करके ये लिख देना। उसके बाद इसके जस्ट नीचे देखोगे तो यहाँ पे लिखा हुआ है डेट, तो यहाँ पर आपको उस दिन का डेट लिखना है जिस दिन आप ये फॉर्म भर रहे हो, ठीक है। वो आपको यहाँ पे डेट लिख देना है। डेट लिखने के बाद अब आप देखोगे यहाँ पर इसके फॉर्म के नीचे आओगे तो यहाँ पर आपको पहले तो एक ऑप्शन यहाँ पर आपको देखने के लिए मिलेगा। यहाँ पे जैसे कि आपको मैं पढ़ के सुना देता हूँ, यहाँ पे जैसे लिखा हुआ है please tick only one service in a single form, यानी कि इसका मतलब यही है कि आपको एक सिंगल फॉर्म में सिर्फ एक सर्विस टिक करना है, ठीक है। यहाँ पर मल्टीपल आप सर्विस टिक नहीं कर सकते हो, जैसे कि अभी आपको यहाँ पर मैंने आपको पढ़ के सुना दिया कि यहाँ पर ये लिखा हुआ है इसके अंदर। और उसके बाद यहाँ पर नीचे की तरफ आओगे तो यहाँ पर आपको छठे नंबर पर एक ऑप्शन मिलता है 6 वाला, आप यहाँ पे देख सकते हो। यहाँ पे सबसे पहले जो बॉक्स है इस पर आपको टिक करना है। टिक करने के बाद यहाँ पे जैसा लिखा हुआ है for change of mobile number, तो यहाँ पर अगर आपका ऑलरेडी अकाउंट में कोई नंबर रजिस्टर्ड है तो आप उसको चेंज कर सकते हो। हालांकि जब हम अकाउंट ओपन करवाते तो उस समय हमारा मोबाइल नंबर लिया जाता तो एक कोई ना कोई नंबर हमारा लगा होता है। अगर आपका नंबर कोई नहीं लगा हुआ है अकाउंट में तो भी आप यहाँ पर अपना रजिस्टर्ड करवा सकते हो। अगर आपका ऑलरेडी लगा होगा तो वो चेंज हो जाएगा। तो यहाँ पर आपको अपना मोबाइल नंबर लिख देना है, जो भी आपके पास है करंट वाला वो आप यहाँ पर लिख दो अपना मोबाइल नंबर। लिखने के बाद अब आपको यहाँ पे सबसे लास्ट में आ जाना है, नीचे की तरफ यहाँ पर आओगे, यहाँ पे जैसे कि आप देख सकते हो। उसके बाद यहाँ पर आपको अपना सिग्नेचर कर देना है और उसके बाद यहाँ पर आपको अपना पूरा नाम लिख देना है, जो भी आपका नाम हो वो आप यहाँ पर कैपिटल में पूरा नाम लिख देना। नाम लिखने के बाद आपका जो फॉर्म है ये भर जाएगा। उसके बाद आपको यहाँ पर इसको इसमें जो भी आपने डिटेल भरी है वो सब आपको एक बार दोबारा से चेक कर लेना कि आपने सब कुछ सही सही लिखा है कि नहीं। सो फ्रेंड्स, आज के इस video में इतना ही। I hope आपको ये वीडियो अच्छा लगा होगा। वीडियो कैसा लगा प्लीज़ comment करके जरूर बताना। और फ्रेंड्स, अगर आपको कोई क्वेश्चन, अगर आप कुछ पूछना चाहते हो तो comment करके पूछ सकते हो।